हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है cricket11master। तो अभी हम बात करने वाले हैं E C S T ten Krefeld में होने वाले आज के तीसरे मुकाबले की एम एस सी मतलब फ्रैंकफर्ट और यहाँ पर राइजिंग स्टार के बीच में मुकाबला होने वाला है। राइजिंग स्टार का ये टूर्नामेंट का पहला मुकाबला है, फ्रैंकफर्ट का तीसरा मुकाबला है। अपने दो मुकाबले बहुत बढ़िया तरीके से जीत कर आए हैं और बैक टू बैक जीत कर आए हैं, बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही है। अभी यहाँ पर हम पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेंगे क्योंकि नई टीम है तो भैया नई टीम के stats भी आपको दिखाने हैं, तो वो सारी की सारी डिटेल अभी हम यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको telegram पर जुड़ना है। अब अगर आप देखो आपके पास प्लेयर्स कौन कौन से हैं, डिटेल सबसे पहले अगर हम बात करें तो एमएससी फ्रैंकफर्ट और राइजिंग स्टार के बीच में मुकाबला होने वाला है, सातवां आठवां मुकाबला है। बायर क्रिकेट ग्राउंड पर आपको मैच लाइव देखने को मिलेगा साढ़े चार बजे, साढ़े छः बजे आपको ये मैच लाइव देखने को मिलेगा। अट्ठारह तारीख मतलब आज के दिन से आपको ये मैच लाइव देखने को मिलेगा। अब अगर pitch report की मैं बात करूँ तो यार यहाँ पर अभी के लिए आपने पहला मुकाबला देख लिया है, दूसरा शुरू होने वाला है और कुछ नहीं हुआ है। बॉलर्स के लिए इतनी बढ़िया पिच, अगर वही ना एक टीम बहुत ज़्यादा बढ़िया थी, एक टीम बहुत ज़्यादा बेकार थी, तो उस वजह से आपको ये देखने को मिल रहा है कि भैया जो बढ़िया टीम है वो ही सब कुछ कर रही है, बेकार टीम ज़्यादा कुछ कर नहीं रही है। अब अगर आप देखो एमएससी फ्रैंकफर्ट तो दो मुकाबले खेल कर आए हैं, दोनों के दोनों ये जीत कर आए हैं, बढ़िया परफॉर्मेंस रही है। अब अगर आप देखो स्टार्टिंग का मुकाबला दस विकेट से जीत कर आए क्योंकि चेस कर रहे थे, दूसरा मुकाबला सेवेंटी नाइन रन से जीत कर आए क्योंकि डिफेंड कर रहे थे। दोनों ही मुकाबलों में बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही। आदिल खान सिक्सटी थ्री रन के साथ एक विकेट, चार रन के साथ तीन विकेट, बैक टू बैक दोनों मुकाबलों में भैया आदिल खान ने बहुत बढ़िया परफॉर्म करा। शाहिद अफरीदी जूनियर की अगर आप बात करो, एक विकेट और पचास रन दूसरे मुकाबले में ओपन करा, सबसे ज़्यादा रन इसी ने मारे थे। फिर उसका सिकंदर खान जीरो रन, इसके ऊपर किसी का भी ध्यान नहीं है, किसी का भी ध्यान नहीं है इस प्लेयर के ऊपर। ये प्लेयर बहुत ज़्यादा बढ़िया है, इस मुकाबले में बहुत बढ़िया करके आपको देकर जा सकता है। फिर उसके बाद कादिर खान आपके पास है तीन विकेट और चार रन। अब अगर एक चीज़ देखो, कादिर खान तो इंपॉर्टेंट है ही है, हमजा शहीद आमिर को क्या आप रख सकते हो, रख सकते हो ग्रैंड लीग में ट्राई करना, स्मॉल लीग में नहीं। मेन प्रॉब्लम आ जाती है नफीस बुतार अहमद के साथ, क्या इस प्लेयर को रखें या ना रखें। मेरे हिसाब से तो अगर ना ही रखो तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, बट आप रख सकते हो। आपकी स्मॉल लीग में प्लेयर आपके लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया कर सकता है, वो आपके ऊपर है आपको रखना है या नहीं रखना है। बट ये प्लेयर भैया इतना ज़्यादा बढ़िया नहीं है एज़ कम, अगर आप एज अ बॉलर रखोगे, अगर सामने वाली टीम बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म कर जाती है तो ये नफीस बुतार अहमद इतना बढ़िया नहीं परफॉर्म कर कर देकर जाने वाला है, ये चीज़ आपको गारंटी मैं दे सकता हूँ। उसके बाद कुतुब आपके पास है बारह रन की पारी इसने खेली। दाऊद महमूद आपके पास है बीस रन की, भैया एक कैमियो आया था इसका पिछले मुकाबले में। हबीब रहमान को इतना नीचे भेज दिया है तो ये चीज़ आपको देखकर चलनी है। ई सी एस टी टेन है भैया, कुछ भी हो सकता है, तो वो ये मत देखना कि अच्छा ये पहले ओपन कर रहा था अब इसने ओपन नहीं करा है, हो सकता है ओपन भी कर जाए, हो सकता है ना भी करे। फिर उसके बाद वसीम खान है, पिछले मुकाबले में इसने बॉलिंग करवाई, एक ओवर करवाया, ज़्यादा कुछ करा नहीं, और वही हाजी ने दो विकेट चटकाई पिछले मुकाबले में, बढ़िया परफॉर्म करा है। अब अगर हम बात करें यहाँ पर शाहिद अफरीदी जूनियर, स्टार्टिंग का ओवर करवाया इसने पहले मुकाबले में आ, पहले मुकाबले में जब स्टार्टिंग का ओवर करवाया था ना भैया बहुत ज़्यादा रन खा लिए थे और उसके बाद जब दूसरा ओवर करवाने आया तो विकेट भी चटकाई और एक ही रन दिया था उस मुकाबले उस ओवर में। बढ़िया परफॉर्मेंस रही थी वहाँ पर और दूसरे मुकाबले में भी एक ओवर ही करवाया बस इससे। आदिल खान की अगर आप बात करो दो ओवर में एक विकेट इसने चटकाई, स्टार्टिंग और डेथ में आकर बॉलिंग करवाई। वाहिद ने दो ओवर में एक विकेट चटकाई है, कादिर ने दो ओवर में तीन विकेट और यहाँ पर दाऊद ने दो ओवर में एक भी विकेट नहीं चटकाई, डेथ में आकर बॉलिंग करवाई। दाऊद ने यहाँ पर बॉलिंग नहीं करवाई, सिकंदर खान बॉलिंग नहीं करवाता है नॉर्मली, बट पिछले मुकाबले में इससे बॉलिंग करवाई गई। कादिर खान ने भी बॉलिंग करवाई, कादिर खान तो बॉलिंग करवाता ही है, स्टार्टिंग में आकर बॉलिंग करवाई और आ, मतलब वही डेथ में आकर बॉलिंग करवाई। उसके बाद वसीम खान एक ओवर और यहाँ पर विकेट इसने एक भी नहीं चटकाई। फिर उसके बाद नफीस बुतार अहमद दो ओवर में एक मेडन तीन विकेट इसने चटकाई है, बढ़िया परफॉर्मेंस रही। पहला ओवर इसने मेडन करवाया, दूसरे ओवर में भैया इसने तीन विकेट चटकाई। आदिल खान की अगर आप बात करो तो भैया दो ओवर में तीन विकेट इसने चटकाई, बहुत ज़्यादा बढ़िया इसकी परफॉर्मेंस रही है, बैक टू बैक परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा बढ़िया रही है। एमएससी फ्रैंकफर्ट के हर एक प्लेयर के आपको stats देखने को मिल जाएंगे। कोई भी नया प्लेयर आता है, जो अभी के लिए कम चांसेस हैं कि कोई नया प्लेयर आएगा, बट आता है तो आप आराम से यहाँ पर आकर स्टैट देख सकते हो। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा। अब अगर हम बात करें राइजिंग स्टार की, अब अगर आप देखो राइजिंग स्टार की अगर हम बात करें तो यहाँ पर वरुण रेड्डी आपके पास हैं जो ओपन ही करता है अपनी टीम के लिए, बहुत बढ़िया प्लेयर है, right hand batsman, right arm spin bowler आपके लिए, स्लो बॉलर है आपके लिए सॉरी। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इसने आखिरी टी ट्वेंटी जो इसने खेला था वहाँ पर ओपन करा था, उससे पिछले वाले टी ट्वेंटी की अगर आप बात करो तो नंबर पाँच पर आया था, तो हो सकता है कि नंबर पाँच पर भी आए। फिर उसके बाद अगर आप देखो छः मैचेस में रन 62, हाईएस्ट स्कोर 29, एवरेज 12 का है, स्ट्राइक रेट 140, चौके जड़े हैं वो जे छः छक्के जड़े हैं वो यहाँ पर पाँच, ओवर दो विकेट एक। सागर कटारिया की अगर हम बात करें, इस प्लेयर की सिलेक्शन ही बहुत ज़्यादा कम है, बट वैसे नंबर चार पर आता है, right hand batsman, right arm fast bowler. अपना जो इसका सेकंड लास्ट टी ट्वेंटी था वहाँ पर इसने सतहत्तर रन की पारी खेली थी और नंबर चार पर ही आकर खेला था, बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही थी। छः रन में छः ओवर्स में और छः मैचेस में रन अगर आप देखो तो भैया यहाँ पर 274, एवरेज जो है 54 की है, स्ट्राइक रेट 143, 50 जो जड़े हैं वो तीन, चौके जड़े हैं यहाँ पर तीस और छक्के जड़े हैं भैया छः, बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मर है। उसके बाद ये कुछ तीन चार प्लेयर हैं यार जिनके stats नहीं मिले हैं, ये आ, किसी और क्लब के लिए भी नहीं खेल रहे हैं, बिल्कुल नए हैं, तो ये चीज़ आपको देखकर चलनी है। मुबासिर इनायत की अगर हम बात करें नंबर छः पर बैटिंग करता है, right hand batsman, right arm medium fast bowler आपके लिए। और अगर आप देखोगे डेथ में अगर बॉलिंग करवाता है, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बढ़िया प्लेयर है। छः मैचेस में रन 48, हाईएस्ट स्कोर इकतीस का है, स्ट्राइक रेट 117, ओवर 24 और विकेट सात। आजम की अगर आप बात करो तो यहाँ पर आजम के stats नहीं मिले हैं, बट उसके बाद नीचे सारे प्लेयर्स के stats हैं। सभी खान की अगर हम बात करें नंबर 11 पर आता है normally, right hand batsman, right arm medium fast bowler, middle over में आकर आपको बॉलिंग करवा कर देता है दो ओवर में दो मैचेस में ओवर चार और विकेट एक। तो ये प्लेयर एक ही मुकाबले में इसने ओवर करवाया था, ये दो ही मुकाबले टी ट्वेंटी के खेला, उसमें एक मुकाबले में इसने मिडल में आकर बॉलिंग करवाई थी और वहाँ पर एक विकेट ले गया था। उस्मान शिरजाद आपके पास है, right hand batsman, right arm medium fast bowler, number दस पर आपको बैटिंग कर कर देता है, मिडल ऑर्डर में आकर आपको बॉलिंग करवा कर देता है। चार मैचेस में रन आठ, ओवर आठ और विकेट दो। तो ये देखकर चलना कि भैया दोनों मुकाबलों में इसने ओवर करवाए, मतलब कंटिन्यूसली ओवर नहीं करवा रहा है। चार मुकाबलों में आठ ओवर, दो मुकाबलों में इसने अपने कंप्लीट ओवर करवाया और अगले दो मुकाबलों में इसने बॉलिंग नहीं करवाई है। उसके बाद फ़हीम जान आपके पास है, right hand batsman, right arm fast bowler. अगर आप देखो तो नंबर दो पर ये बैटिंग कर कर देता है। वैसे वही जो मैंने आपको बताया ना, जो इसका आखिरी मैच था वहाँ पर इसने नंबर दो पर बैटिंग करी, बट उसके पहले नंबर पाँच नंबर छः पर बैटिंग कर रहा था। तो इनमें भी भैया ऊपर नीचे होता रहेगा बैटिंग ऑर्डर। डेथ में आकर बॉलिंग आपको करवा कर दे रहा है। पांच मैचेस में रन 62, एवरेज अगर हाईएस्ट स्कोर अगर आप देखोगे तो 34, एवरेज 15 की है, स्ट्राइक रेट 131, ओवर 17 और विकेट 6। ये बॉलर बहुत ज़्यादा बढ़िया है। उसके बाद अगर आप देखो एम एस शहजाद आपके पास है, left hand batsman, left arm fast bowler, दसवें नंबर पर आ रहा है बैटिंग करने के लिए और ओपन में आकर बॉलिंग करवा कर दे रहा है। बॉलर बहुत तगड़ा ही है, छः मैचेस में ओवर तेईस और विकेट आठ, बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही है। पुनीत अतल आपके पास है, left hand batsman, left arm medium fast bowler, performance ठीक ठाक रही है एक मैच में। वैसे इससे ना आपको पता नहीं लगेगा कि भैया ये प्लेयर बढ़िया है या नहीं है, बट इसके पुराने stats मुझे देखने को मिले थे, वहाँ पर इसने बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करा था, तो उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ कि ये प्लेयर आपके लिए बढ़िया हो सकता है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर गुलिस्तान मोहम्मद, 2020 में तो इसने एक ही मुकाबला खेला, वैसे नंबर सात पर बैटिंग करता है, ओपन आकर बॉलिंग में ओपन कर देता है। पर मेन चीज़ मैं आपको जो बताना चाह रहा हूँ वो ये कि भैया 2017 में जब इसके मुझे जो मैंने stats देखे वहाँ पर ये ओपन करा करता था बॉलिंग से, 11 ओवर्स करवाए थे उस वहाँ पर इसने, तो तीन विकेट चटकाई थी। एक बढ़िया पिक हो सकता है अगर गुलिस्तान मोहम्मद खेलता है। असद अब्बास की अगर हम बात करें, इसका पूरा नाम ज़हीर असद अब्बास है। वहाँ पर right hand batsman, right arm fast bowler, 2019 में टी ट्वेंटी में अगर आप देखो तो चार मैचेस में रन जीरो। तो ये चीज़ देखकर चलो कि भैया इसने चार मैचेस खेले, इसकी बैटिंग ही नहीं आई, वहाँ दिक्कत हो गई, वो प्रॉब्लम हो गई। तो वो चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी यहाँ पर हम पूरी की पूरी टीम डिस्कस कर लेते हैं। अब विकेट कीपिंग सेक्शन की अगर आप बात करो भैया, एस कटारिया आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पिक है। हबीबुल रहमान आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि भैया पक्का नहीं है ओपन करेगा नहीं करेगा, और कम ही चांसेस हैं कि इस मुकाबले में ओपन कर ओपन कर कर देकर जाने वाला है, तो वो चीज़ आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद बैटिंग सेक्शन की अगर हम बात करें, यहाँ पर A Khan important, F Khan, Asad Abbas, Asad Abbas आएगा नीचे। मैं जो कहूँगा भैया वो सिकंदर को लेकर अगर आप जा सकते हो तो सिकंदर, या नहीं तो भैया सिकंदर छोड़ो ना, अगर आपको इसी टीम का लेना मतलब ARS टीम का लेना तो वी रेड्डी को लो ना जो ओपन कर सकता है। तो वी रेड्डी आपके पास है। जी मोहम्मद अगर खेलता है, जी मोहम्मद भी आपको ओपन कर कर दे सकता है। नॉर्मली कहाँ पर आता है, नंबर सात पर आता था, मिडल ऑर्डर में आकर आपको बॉलिंग करवा कर देता था, तो बहुत बढ़िया प्लेयर हो सकता है यहाँ पर जी मोहम्मद। मैं उसके stats भी आपको बता ही चुका हूँ।
ऑलराउंडिंग सेक्शन में यहाँ पर क्यू खान, एस अगर आप देखोगे एस अफरीदी और ए रॉफ को आप ट्राई कर सकते हो, इसकी सिलेक्शन के हिसाब से मैं लेकर जाऊंगा। वैसे प्लेयर इतना बढ़िया नहीं है। दाऊद आपके पास है। उसके बाद अगर आप देखो एम आर अशरफ अगर खेलता है इंपॉर्टेंट, एम इनायत की सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है, ओ शहजाद की, मतलब जिनके जिन प्लेयर्स के stats हैं ना उनकी सिलेक्शन देख लो कितनी ज़्यादा कम है। बहुत ज़्यादा बढ़िया प्लेयर हैं दोनों के दोनों, एम इनायत और शहजाद, दोनों में से आपको कोई ना कोई तो बढ़िया परफॉर्म कर कर दे ही देगा। प्लस साथ में अगर आप देखो तो ये टीम भी ठीक ठाक है। मैं ये नहीं कहूँगा कि एमएसएफ को हरा सकती है, नहीं हरा पाएगी, बहुत कम चांसेस हैं, क्योंकि जो पिछला मुकाबला मैंने देखा ना इनका भैया 36 पर ऑल आउट हो गई थी ये टीम। और किसके खिलाफ? कॉलन चैलेंजर। कॉलन चैलेंजर जो कल मुकाबले खेली है केसीएच की टीम की मैं बात कर रहा हूँ, तो उस टीम के खिलाफ ये भैया यहाँ पर वो हो गई थी कि ऑल आउट हो गई थी 36 पर। तो वो चीज़ आपको देखकर चलनी है। उसके बाद अगर हम बात करें आपके पास डब्ल्यू हाजी का ऑप्शन, अब अगर आप देखोगे तो यहाँ पर डब्ल्यू हाजी आपके पास है, एक बढ़िया पिक है। और उसके बाद जे खान, क्या हम जे खान को रख सकते हैं? Is a good pick, आप ट्राई कर सकते हो इसे। मैं बुतार अहमद के साथ नहीं जाने की सोच रहा हूँ, आप आराम से जाना, कोई दिक्कत नहीं है ना, सेफ प्लेयर है आपके लिए, बहुत बढ़िया है और नॉर्मली हर एक टीम में आपको देखने को मिलेगा। अभी के लिए 73% सिलेक्शन है, जब तक मुकाबला शुरू होगा ना 80 से 85% सिलेक्शन हो जाएगी इसकी। फिर उसके बाद अगर आप देखो एस खान का ऑप्शन आपके पास है, डी बनर्जी, ए शहजाद, ए शहजाद आपके लिए बढ़िया पिक हो सकता है अगर ये खेलता है। और वाहिद अहमद, मैं वाहिद अहमद के साथ जाने की सोच रहा हूँ अगर डब्ल्यू नूरी नहीं खेलेगा, वो आपके ऊपर ऑप्शन है, आप किस प्लेयर को लेकर जाना चाहते हो। सबसे पहली टीम की अगर हम बात करें, कैप्टनसी दे रखी है, वो यहाँ पर दे रखी है अभी के लिए ए खान को वाइस कैप्टनसी, शाहिद अफरीदी को। उसके बाद अगर आप देखो एच रहमान, ए अब्बास, उसके बाद यहाँ पर एफ जान, फिर उसके बाद अगर आप देखो क्या हुआ खान, फिर उसके बाद यहाँ पर डी महमूद, ए रॉफ, उसके बाद जे खान, यू डब्ल्यू हाजी और यहाँ पर एन बुतार। पूरी की पूरी टीम आपके लिए स्मॉल लीग और कॉमन टीम यही है। कॉमन टीम के साथ अगर आप जाना चाहते हो तो ये टीम आप आराम से रख सकते हो। दूसरी टीम की अगर हम बात करें, कैप्टनसी दे रखी है, वो दे रखी है भैया केहू खान को, वाइस कैप्टनसी यहाँ पर एन बुतार, एस खतारिया। उसके बाद अगर आप देखो A Khan, A Abbas, F Jan, D Mohammad, S Afridi, A Rauf, W Haji और यहाँ पर एस खान। पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगे आपके लिए इस चैनल पर।